So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे alok industries के बारे में। सो गाइस, alok industries एक दमदार स्टॉक है और देखा जाए तो इससे अच्छा स्टॉक नहीं मिलेगा क्योंकि प्रॉपर ब्रेकआउट है स्टॉक के बाद। स्टॉक रिटेस्ट कर रहा है और बिल्कुल आगे बढ़ने के लिए रेडी है गाइस। और शेयर बेचने की गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। खरीदारी का बड़ा मौका आपको मिला है तो बिल्कुल आप इसे खरीद सकते हो। तो गाइस, alok industries के बारे में काफ़ी कुछ बातें होने वाली इस वीडियो में, तो वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल द Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे alok industries ltd के बारे में। alok industries ltd एक दमदार स्टॉक है। करंट प्राइस की अगर बात कर ले, उनतीस रुपये तीस पैसे का स्टॉक ने क्लोजिंग दिया था इलेवन फेब को, यानी मैं बात कर रहा हूँ फ्राइडे के दिन। फ्राइडे के दिन इसने क्लोजिंग दी थी उनतीस रुपये तीस पैसे के प्राइस पे। बीस पैसे तक स्टॉक में हमें एक गिरावट देखने को मिली और 0.68% के हिसाब से स्टॉक नीचे की ओर गिरता हुआ नजर आ रहा था। तो गाइस इसके पैटर्न्स को अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो वन वीक टाइम फ्रेम पर आपको कुछ चीज़ें देखने को मिल रही है। सो, यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस और एक सपोर्ट लेवल ये स्टॉक शो करते हुए अपसाइड डाउन मोमेंटम यहाँ पर बता रहा था। इसके बाद गाइस क्या हुआ, क्या आप देख सकते हो, स्टॉक यहाँ से नीचे क्यों आया, यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर रेजिस्टेंस लिया, फिर नीचे आया और इस प्रॉपर लेवल पे ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे रिटेस्ट करके ये ऊपर की ओर जा सकता है। तो गाइस भले ही अब अगर देखा जाए तो उनतीस रुपये के आसपास स्टॉक यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर अगर मैं बात करें इस लेवल की तो इस लेवल तक ये स्टॉक ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका है गाइस। कौन से लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, इस लेवल पे। और इस लेवल पे अगर मैं एक चीज़ बताऊँ तो डबल बॉटम जैसा पैटर्न बन रहा था, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने रिटेस्ट किया और जा रहा है ऊपर की ओर। तो यहाँ पर अगर बताऊँ तो डबल कंफर्मेशन है, डबल कंफर्मेशन है क्योंकि ये स्टॉक में सीधा ऊपर की ओर जाने की एबिलिटी बहुत ज़्यादा है और पैंतीस से भी ऊपर का टारगेट आप इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हो। एज ए शॉर्ट टर्म के हिसाब से भी अगर आप खरीदोगे तो उतना पैसा तो बनता ही है। और गाइस यहाँ पर यही नहीं, यहाँ पर अगर देखो तो यहाँ पे भी कुछ उसी प्रकार के लेवल बन रहे थे। आप अगर यहाँ पर भी एक मिनट रेड लाइन बना दूँ तो इसी के अंडर ये स्टॉक अपसाइड डाउन मोमेंटम कर रहा था। फिर इस प्रॉपर लेवल पे ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक ऊपर गया, यहाँ पर रेजिस्टेंस स्टॉक लेके सीधा आया नीचे की ओर, यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर गया ऊपर की ओर, फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, फिर आया नीचे की ओर, फिर ब्रेकआउट के बाद जा रहा है सीधा ऊपर, यहाँ पर रिटेस्ट करके जाएगा सीधा ऊपर। तो यहाँ पर भी हमारे पास ब्रेकआउट है। फिर उसके बाद काफ़ी दिनों तक कंसोलिडेट किया है, फिर ऊपर गया। बट ये जो गिरावट है गाइस, ये जो गिरावट है ये ज़रूरी है क्योंकि स्टॉक में कभी ना कभी नीचे आता ही है, प्रॉफिट बुकिंग के कारण भी आता है। बट यहाँ से जो जंप आएगा वो काफ़ी तगड़ा रहेगा और एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से टारगेट तिरपन रुपये का आप रख सकते हो। तिरपन रुपये का टारगेट मैं इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसी लेवल से स्टॉक में एक नीचे की ओर आया था और यही से ऊपर की ओर जाने की कोशिश करेगा। तो हमने काफ़ी सारे स्टॉक्स देखे हैं गाइस जो नीचे आते हैं, एक बड़े प्राइस पे ट्रेड करने वाले स्टॉक नीचे आते हैं फिर वो बढ़ते हैं। तो ऐसे कई सारे स्टॉक्स हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो एक महीने के टाइम फ्रेम की अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो पचहत्तर पैसे तक स्टॉक नीचे की ओर गिर गया है और देखा जाए टू पॉइंट फिफ्टी परसेंट के हिसाब से स्टॉक नीचे की ओर जा रहा है गाइस। और वही अगर बात कर ले यहाँ पर छः महीने में तो स्टॉक में एक बढ़त आपको देखने को मिलेगी, एक बढ़त आपको देखने को मिल जाएगी। और स्टॉक कितना बड़ा है, सात रुपये बीस पैसे तक, thirty two point fifty eight percent के हिसाब से रिटर्न है। और गाइस वही अगर देखें मार्केट कैप के हिसाब से इससे अच्छा स्टॉक नहीं मिलेगा। चौदह पॉइंट पचपन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में ये आता है। और गाइस वही अगर बात करें तो स्टॉक आज ओपन कहाँ हुआ था, उनतीस रुपये के प्राइस पे स्टॉक हुआ था ओपन, हाई लगाया था तीस रुपये पैंतीस पैसे का और लो लगाया था अट्ठाईस रुपये साठ पैसे का। और गाइस वही अगर बात कर ले तो हाई कितना लगाया है, फिफ्टी टू वीक्स का हाई कितना लगाया है, तो यहाँ पर आप देखो तो पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का हाई है, पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का हाई लगाया है स्टॉक ने, अठारह रुपये सत्तर पैसे का यहाँ पर लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर हाइस की हमने बात कर ली है और लोस की भी हमने बात कर ली है। और जो इसका पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का जो प्राइस है एज ए शॉर्ट टर्म आप उसे टारगेट मान सकते हो। और देखो रेजिस्टेंस लेवल नीचे है, सपोर्ट लेवल्स भी नीचे ही नज़र आ रहे हैं। और देखा जाए तो बत्तीस रुपये तक का भी है, यानी और स्टॉक में पैंतीस रुपये तक जाने की जो एबिलिटी देखने को हमें मिल रही है वो तगड़ी देखने को मिल रही है गाइस। तो वही आगे बढ़ते हैं और प्राइस परफॉर्मेंस की बात कर लें तो यहाँ पर अपसाइड की ओर प्राइस परफॉर्मेंस गया, फिर डाउन आ गया। तो कुछ इस तरीके से वन वीक का दिल देखो ज़ीरो पॉइंट थर्टी फोर परसेंट है जो कि है माइनस में, वन वीक का माइनस में है टू पॉइंट सेवनटीन परसेंट तक। थ्री मंथ्स का अगर देख लें तो थर्टी पॉइंट सिक्सटीन परसेंट ये प्लस में है, ईयर एंड हाफ का thirteen point ninety eight percent है प्लस में है और वन ईयर का thirty seven point seventy nine percent है प्लस में है। और गाइस वही अगर देखा जाए जो इसका थ्री इयर्स का है seven hundred and twenty six point seventy six percent है प्लस में दिखाई दे देगा। तो प्राइस परफॉर्मेंस जो दिखाई दे रहे हैं वो प्लस में दिखाई दे रहे हैं। और गाइस वही अगर बात कर लें ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरी की, तो ट्रेड वैल्यू अगर देखा जाए तो फोर करोड़ का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है। और जो कॉम्बिनेंट डिलीवरी है गाइस सेवेंटी सेवन लाख के आसपास का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा। एस्टरडे की अगर बात कर लूँ तो फोर करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और नाइन्टी सिक्स लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वही अगर बात कर ले वन वीक के एवरेज की तो थ्री करोड़ का ट्रेड वैल्यू और सिक्सटी फोर लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन मंथ के एवरेज में फाइव करोड़ का है ट्रेड वैल्यू और आपको दिख जाएगा कॉम्बिनेंट डिलीवरी कितना वन करोड़ के आसपास का। तो गाइस ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज हमने दोनों ही यहाँ पर डिस्कस कर लिए। अब बात करते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े जो है बिल्कुल hundred percent positive, hundred percent आप पॉजिटिव यहाँ पर नज़र आ रहे हैं और बिल्कुल आप पॉजिटिव रह सकते हो। रेवेन्यूज़ देखे जाए तो रेवेन्यूज़ भले ईयर ऑन ईयर गिरे हैं, नेट प्रॉफिट में भी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। नेट प्रॉफिट की अगर बात कर ले गाइस तो यहाँ पर 2017 में नेट प्रॉफिट तीन हज़ार बहत्तर करोड़ था और रेवेन्यू आप देखो रेवेन्यू हाईएस्ट है आठ हज़ार सात सौ तेईस करोड़। वही 2018 में यहाँ पर नेट प्रॉफिट कितना डाउन गया है, अठारह हज़ार पाँच सौ उनासी करोड़। वही 2018 में नेट प्रॉफिट रेवेन्यू भी नीचे की ओर गिरा है और 2019 और 2020 में यही प्रॉफिट अगर देखो तो अपसाइड की ओर है, देख सकते हो प्लस में है 2077 करोड़ और 2020 का है 1311 करोड़। बट वही 2021 का जो रेवेन्यू नेट प्रॉफिट है वो डाउन चले गया पाँच हज़ार छः सौ तिहत्तर करोड़। तो कहीं ना कहीं अपसाइड डाउन्स है यहाँ पर भी नेट प्रॉफिट्स में। और जो प्रमोटर्स है 75% जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है इसमें टॉप होल्डिंग आपको रिलायंस की नज़र आएगी और सेकंड होल्डिंग आपको जेम फाइनेंशियल्स की दिखाई को मिल जाएगी। तो 75% की होल्डिंग है यहाँ पर दो बड़े दिग्गज कंपनीज की और डी I F I की होल्डिंग 1.45% है और पब्लिक होल्डिंग 222.81% है। सो गाइस आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.